कि अप्रिवन कैसे हैं आप सब एस्टूडेंट्स लाइफ के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं पढ़ाई भी करना हैं बहुत सारे लोग खाना भी बनाते हैं हेल्दी खाना भी जो ओड़ी होता है और हेल्दी खाने के साथ साथ कई बजट कम भी होता है बाहर भी अच्छी रेसिपी बनाती है उनसे एक रिक्विस्ट मैं कर रहा हूं कि एक वीडियो स्टूडेंट के लिए बनाए और स्टूडेंट का एक प्लेलिस्ट बना दे और हम आपसे यह भी कहेंगे कि इनको सपोर्ट कीजिए काभी मेहनती है बहुत मेहनत से आगे बढ़ रही ह कि मैं जानता हूं इसलिए आपको कह रहा हूं और एक रिक्विस्ट रहेगा है और आज भी कुछ बना के बता दीजे आज भी बनाओंगी एक ड्रिंक क्योंकि अभी समर आ रहा है तो बच्चे बाहर जाते हैं पढ़ते हैं ठक जाते हैं तो टाइम भी नहीं होता है पढ़ ज्यादा पैसा खर्च करोगे तो बहुत ज्यादा हेल्थ पे कॉंसे सो ऐसा कुछ नहीं है घर के चीजों से और छोटे-छोटे चीजों से आप कुछ अच्छा कर सकते हैं तो चलिए मैं दिखाते हूं एक ट्रिंग जो मैं स्टुडेंट के लिए बना रही हूं और डेली क्योंकि स्वस्त रहेंगे तभी अच्छे से पढ़ेंगे जिए कोई स्पेशल वीडियो का रिकमेंडेशन होगा अगर बिल्कुल कमेंट बॉक्स में आज तो हमारा है ड्रिंक जो चुकुंदर समय बना रहे हैं बीट रूट से एक बीट रूट से किते लोग पी सकते हैं अब देखें यह अभी मैंने पैन गरम कर दिया है और इसमें डालेंगे आपको एक गलास पानी डालेंगे और जब तक हमारा पानी गर्म हो रहा है तब तक इधर से हम लोग को कैसे इसको कट करना है वैसे मैं बता दू कि मैं तो अभी इस से करूंगी लेकिन जिनके पास य अब इसको करेंगे, ऐसको चाकू से हम लोग ऐसे भी काट सकते हैं, इसलिए मैं काट के दिखा दफा हैं, और यह हमारा टमाटर है, percentage में बहुत ज्यादा विटामिन ser होता है, तो ये भी लेना चाहिए, इसलिए मने एक टमाटर भी लिया है, अध्रक है, बहुत ही ज्यादा ठंडक देता है इसलिए गर्मी में हमेसा अध्रग डाल के कोई भी ट्रिंक पियो तो बहुत डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छा रहता है तो मैं इसमें आधा इंच अध्रग भी रूंगी यह हो गया हमारा कठ हो गया पानी भी गर्म हो गया डालेंगे इसलाइस को इसके तो इसके लिए थोड़ा सा हाफ लिमन डाल देंगे हमारा रेडी हो गया है चुकुंदर आप सिंगल चुकुंदर डालते तब आपको प्रब्लम था लेकिन जो जो मैंने डाला है उससे इसका टेस्ट डिफरेंट हो जाता है और सब कुछ दो आजमी पी सकते हैं और दूसरा चीज और बताना था मुझे कि जैसे यह हम लोगों ने बनाया हाँ स्टूडेंट स्पेशल है जैसे यह बच गया हमारा उसके बाद इसको वेस्ट ना करें और आटे में भी डाल के आप लोग रोटी बना सकते हैं या इसका फिर से फ्राइए करके थोड़ा सा फ्राइए मतलब कि फोड़ा सब्सक्राइब कर लिए सब्सक्राइब कर लिए सजिशन आता रहेगा स्टूडेंट के लिए बिल्कुल मैं वीडियो बनाऊंगे हाँ बिल्कुल यदि मेरा वीडियो आप लोगो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आप लोग जो भी कमिंट बोक्स में मिलते हैं अगले वीडियो में